Namaskar dosto, स्वागत है आपका Medical Jankari में। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Betnesol Forte tablet के बारे में। ये GSK Pharma का एक ethical tablet है। Betnesol दोस्तों एक प्लेन टैबलेट भी आती है जो होती है 0.5 mg में, और Betnesol Forte इसको इसलिए कहते हैं ये 1.0 mg का है, यानी इसके डबल डोज पे आता है ये। इसके अंदर की तरफ पैकिंग होती है दोस्तों ऐसी ग्रीन कलर की, और जो 0.5 mg का Betnesol आता है जो जनरली मिल जाता है आपको वो रेड कलर का होता है। इसके MRP 70 रुपये की होती है और उसकी लगभग 7 से 8 रुपये का ये देखने को मिल जाता है। ये एक शेड्यूल एच के अंतर्गत देखने को मिल जाती है और डॉक्टर पे मिलने वाली ये एक दवाई है, डॉक्टर के पर्चे पे मिलती है दोस्तों दवाइयाँ। ये मुख्यतः एलर्जी, अस्थमा जैसे कई प्रकार के रोगों के लिए यूज़ किया जाता है, जिसके बारे में आज हम डिस्कस करने वाले हैं। आज की इस वीडियो में आपको इसके बारे में बेनिफिट्स, साइड इफ़ेक्ट, इसके निषेध क्या है, मतलब किन किन बीमारी में इसका यूज़ बिल्कुल भी नहीं करना है और कौन-कौन से ड्रग्स के साथ ये इंटरेक्शन कर सकता है, और इसका दोस्तों कॉन्ट्रा इंडिकेशन क्या है, यानी किस किस बीमारी में इसका बिल्कुल यूज़ कर सकते हैं लेकिन डॉक्टर के परामर्श के साथ, और इसकी डोजेज क्या है, और दोस्तों ये आपको कहाँ पर कैसे मिल सकती है। तो बने रहे हमारे इस वीडियो के साथ। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर करिएगा, चैनल पर नए हो तो चैनल को Subscribe जरूर कर लीजिएगा और Subscribe के साथ बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिएगा ताकि जब भी हम नई वीडियो अपलोड करें तो आपसे उसका कोई भी नोटिफिकेशन मिस ना हो पाए। बात करते हैं दोस्तों Betnesol का। ये आपको टैबलेट, इंजेक्शन, ड्रॉप और क्रीम के रूप में भी अवेलेबल हो जाती है और मेडिकल्स वगैरह में इजीली अवेलेबल हो जाती है। इसके बेनिफिट्स की बात करते हैं, अस्थमा के लिए, दिमागी सूजन के लिए, कोलेजन की बीमारी के लिए, एलर्जी वगैरह हो गया, या फिर दवाइयों के साथ इसको देते हैं दोस्तों। कई प्रकार की दवाई जो होती है रिएक्शन कर जाती है बॉडी में, तो उस रिएक्शन को रोकने के लिए भी यूज़ किया जाता है। ये एक स्टेरॉयड मेडिसिन है जो काफ़ी अच्छी होती है लेकिन कुछ समय तक यूज़ करने के। कैंसर के रोगों के लिए, गठिया रोग के लिए, चर्म रोग के लिए और नेफ्रोटिक सिंड्रोम के लिए हो गया, इन्फ्लेमेटरी ड्रग्स होते हैं स्वेलिंग के लिए यूज कर सकते हैं, खाज खुजली के लिए, सोराइसिस के लिए, आई में सूजन आ जाते हैं यानी आइज वगैरह या फिर पलक वगैरह सूजन आ जाना, स्वेलिंग आ जाना, या फिर इन्फेक्शन को रोकने के लिए भी यूज़ किया जा सकता है। जैसे घाव का इन्फेक्शन है, घाव बढ़ रहा है तो उसके साथ इसका यूज़ कर सकते हैं। इसके कई प्रकार के ब्रांड नेम देखने को मिल जाते हैं आपको। वालाकॉट हो गया, बेटाकॉटिल हो गया, बेलोर हो गया, बेटनासिप हो गया, बेटनाकॉट हो गया, कॉर्टिल हो गया, सॉल्वेट हो गया। तो इस तरीके के ब्रांड नेम आपको मार्केट में इसके मिल जाते हैं और जेनरिक के रूप में भी ये देखने को मिल जाते हैं। इसके कुछ साइड इफेक्ट देखे जा सकते हैं, लेकिन ये हर मरीज में साइड इफेक्ट ज़रूरी नहीं होते हैं। बोन का वीक होना, मोतियाबिंद होना, स्किन रैशेस होना, बोन वीक और मोतियाबिंद जैसे ये तब साइड इफेक्ट आपको देखने को मिलते हैं अगर आप इसको ज़्यादा लंबे समय तक यूज़ करते हैं तो। ब्लड प्रेशर का अप डाउन होना या फिर आपको पेट में कब्ज होना, सूजन वगैरह आना पेट में और मंद वगैरह नाड़ी हो सकती है, इसके कुछ साइड इफ़ेक्ट। ये साइड इफ़ेक्ट वही जैसे मैंने आपको बताए हैं लंबे समय तक हो सकते हैं और मरीज के अलग-अलग डिपेंड करता है। दोस्तों बेटनेसोल एक काफ़ी अच्छा स्टेरॉइड है, काफ़ी अच्छे इसके यूजेबल है, लेकिन आपको यूज़ करने से पहले डॉक्टर से जानकारी ज़रूर लेनी चाहिए। इसका कोई निषेध है जिसमें इसका यूज़ नहीं करना चाहिए। कवक संक्रमण हो गया, बैक्टीरियल संक्रमण हो गया और डायबिटीज़ जैसे रोग वगैरह भी इसमें यूज़ नहीं करना चाहिए। बेटनेसोल को कई प्रकार के यूज़ कर सकते हैं, जैसे इंजेक्शन के रूप में इसको एलोपेशिया में यूज़ कर सकते हैं। बेटनेसोल का तो बालों वगैरह के लिए भी यूज़फुल किया जाता है, लेकिन वो अलग अलग कंडीशन इसकी होती है। ड्रग्स इंटरेक्शन की बात कर सकते हैं, जिसके साथ ये रिएक्शन आपको ज़्यादा साइड इफेक्ट देखने को मिल सकते हैं, जैसे अबॉर्शन किट हो गया, मेफेनाजिस किट आती है जो अनवांटेड किट वगैरह, उसके साथ ये रिएक्शन कर सकता है। रेफापिसिन आता है, ड्रग्स होता है, उसके साथ इंटरेक्शन कर सकता है। क्लोट्रिमाजोल हो गया, एजिथ्रोमाइसिन हो गया, एम्लोडिपिन हो गया और इंसुलिन वगैरह होता है, ग्लिप्राइड हो गया, सैलिसिलिक एसिड हो गया। इनके साथ अगर आप इसका यूज़ करते हैं तो आपको साइड इफेक्ट ज़्यादा देखने को मिल सकते हैं। कॉन्ट्राइंडिकेशन की बात करते हैं, यानी अगर कुछ बीमारियां हैं इनके साथ यूज़ करने के लिए आपको डॉक्टर से कंसल्ट कर लेना चाहिए। ड्रग्स इंटर ड्रग्स के साथ एलर्जी, आपको इस ड्रग से आपको एलर्जी है तो भी इसका यूज़ ना करिए। लीवर रोग है, डिहाइड्रेशन वगैरह है, टीबी है या फिर डिप्रेशन वगैरह की बीमारी है तो भी यूज़ ना करिए। यूज़ करने से पहले डॉक्टर को इसके बारे में ज़रूर जानकारी लीजिएगा। जो भी आपको बीमारी है, अगर आपको डॉक्टर इसको रिकमेंड करता है तो उनको अपनी बीमारी के बारे में ज़रूर बताएगा, तब इसका आगे यूज़ करिएगा। डोज की बात करते हैं तो एडल्ट के लिए 0.5 से 5 mg तक इसको दिन में दो से तीन बार दिया जा सकता है। इंजेक्शन की जो डोज होती है वो चार से बीस एम जी तक इसको I am या आई वी भी दिन में एक से दो बार दिया जा सकता है। बीमारी पे डिपेंड करता है। सपोज किसी को अगर हमने फ्लूइड लगाया है, जैसे कि सिप्रोविट फ्लूइड होता है, उसमें बहुत ज़्यादा इसको साइड इफेक्ट देखने को मिलते हैं, उसके रिएक्शन कर जाती है एकदम सिप्रोविट। अगर आपको लग रहा है कि पेशेंट को आंखें सूजन आ रही है तो बेटनेसोल वगैरह तुरंत उसको आई वी दे सकते हैं। चाइल्ड की डोज की बात करते हैं तो एक से पाँच वर्ष के बच्चे को दो एम जी इसको दिन में एक से दो बार और पाँच से बारह वर्ष के बच्चे को चार एम जी इसको दो से तीन बार भी दिया जा सकता है। तो Betnesol Forte के बारे में दोस्तों मैंने पूरी जानकारी आपको अच्छे से दे दी है। Betnesol Forte क्या betamethasone होता है, इसमें इंग्रेडिएंट जो होता है एक पॉइंट ज़ीरो एम जी का ये देखने को मिलता है। शेड्यूल एच का ड्रग्स होता है, इजीली मेडिकल्स में अवेलेबल होता है आपको। तो बस उम्मीद है आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर करिएगा। कोई डाउट रह गया हो तो मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। और दोस्तों मुझे Facebook इंस्टाग्राम पे फॉलो जरूर कर लीजिएगा, वहाँ पर मैं आपके पर्सनली क्वेश्चन के लिए आपको चैट वगैरह कर सकते हो मेरे साथ और मैं आपको ज़रूर उसमें हेल्प करता हूँ। तो मिलते हुए नए वीडियो के साथ। Okay bye, tata and thank you for watching.